Hello friends, welcome to Learning With Veenal Sharma. आज की मेरी ये वर्कशीट नंबर फाइव है जो कि हिंदी सब्जेक्ट से रिलेटेड है for class nursery to KG. आप इस शीट को Nursery और KG क्लास के बच्चों के लिए बना सकते हैं। ओके, शीट अपनी स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, देखकर अक्षर लिखो। देखकर अक्षर लिखो में आज मैंने व्यंजन दिए हैं। जो मेरी पहली वर्कशीट थी इससे पहले वाली, उसमें मैंने स्वर दिए थे और स्वर और व्यंजन से रिलेटेड वर्कशीट भी मैंने बनाई हुई है, आप उसको भी जाके देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ व्यंजन लिखे हुए हैं, क, ख, ग, घ, ण, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म। इन व्यंजनों को, इन वर्ण, वर्ण को बच्चा देख के लिखेगा। जैसे यहाँ पे लिखा है का, का, खा, गा, घ, ण, चा, छा, जा, झ, इया। ठीक है, इस तरीके से बच्चा ये पूरी शीट कर देगा। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, खाली स्थान भरिए। खाली स्थान में मैंने स्वर से रिलेटेड खाली स्थान दिए हैं, जहाँ पे आप बच्चों को इस तरीके से दे दीजिए और उनसे रीड करते हुए लिखने के लिए बोलिए। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है अ, अ के बाद आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए। अगर बच्चा इस तरीके से नहीं बना पाता है या आपने इसको दूसरी तरीके, तो इसको आप इस तरीके से भी बनवा सकते हैं, ए, ए। ठीक है, ओ, औ, अंग एंड आहा। ठीक है, I hope आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, चित्र पहचान कर पहला वर्ण लिखिए। पहला, यहाँ पे जो चित्र बने हुए हैं उनको पहचान कर हमें पहला वर्ण लिखना है। पहला वर्ण मीन्स जैसे यहाँ पे ये बना हुआ है गमला, गमले का पहला जो वर्ण है वो है ग। ग जो पहला जो जिससे हम अपना शब्द स्टार्ट कर रहे हैं, तो ग, ग से गमला, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा ग। अभी ये क्या है, चम्मच, च, चा, चा से चम्मच। ये क्या है, झ, झंडा। किसकी पिक्चर है ये, झंडा। तो यहाँ क्या आएगा, झा। बच्चे से सिंपल आप पिक्चर पहचानने के लिए बोलिए, उससे पूछिए किसकी पिक्चर है। पिक्चर पहचानने के बाद जो उसका पहला वर्ण होगा वो यहाँ पे लिखेगा। ये किसकी पिक्चर है, अनार। तो यहाँ क्या आएगा, अ, ठीक है, ये क्या है? नल, ना, मछली, म। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला वर्ण लिखिए। अगला वर्ण मीन्स जो इसके आगे वाला शब्द वर्ण होगा वो आपको यहाँ पे लिखना है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है ख, खा से खा के बाद क्या आएगा? ग, ज, झ, श, स, य, र, ठ, ड, प, फ। ठीक है, इस तरीके से बच्चा यहाँ लिख देगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा, अक्षर खोज कर उस पर गोला बनाओ। ठीक है, अभी यहाँ पे एक अक्षर लिखा हुआ है, उस अक्षर को इस क्लाउड के अंदर बच्चे को ढूंढना है और उसको ढूंढते हुए ढूंढ कर उस पर गोला लगाना है। ठीक है, अब ढूंढना कैसे है, यहाँ से रीड करते हुए जाएगा बच्चा और फिर जो अक्षर आ जाएगा, जिस अक्षर को उसे ढूंढना है उस पर तुरंत गोला लगा देगा। क, अ, च, छ, ई, उ, ऋ, च, इ, फ, च, ल, र, ज्ञ, उ, औ, च, ए, च, ई। ठीक है, इस तरीके से ये बच्चा इस शीट, इस क्वेश्चन को कर लेगा। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र देखकर सही अक्षर में रंग भरो। चित्र किसका है? ये पतंग का है। तो बच्चे को पहले तो उसका नाम पहचानना है, चित्र पहचानना, बच्चा पहचान लेगा आराम से कि ये तो पतंग है। अब पतंग का सही पहला अक्षर क्या होता है? पतंग, प, प, पहला अक्षर क्या आया? प। तो अब उसको नीचे लिखे हुए अक्षरों में से प अक्षर ढूंढ के उसमें रंग भरना है। ठीक है, तो रीड करते हुए करेगा वो प, तो इसमें ये रंग भर देगा। ठीक है, क, ल, प, र, य, ख, प, च, भ, प, प, छ, ट, ठ, ढ। इस तरीके से ये हमारी शीट का लास्ट क्वेश्चन था। आई होप आपको ये वर्कशीट समझ में आई होगी, जिसमें मेरा पहला क्वेश्चन था देखकर अक्षर लिखो, खाली स्थान भरो। क्वेश्चन नंबर थर्ड था चित्र पहचान कर पहला वर्ण लिखिए। क्वेश्चन नंबर फोर है अगला वर्ण लिखिए। क्वेश्चन नंबर फाइव अक्षर खोजकर उस पर गोला बनाओ। क्वेश्चन नंबर सिक्स चित्र देखकर सही अक्षर में रंग भरो। आई होप आपको ये मेरा वीडियो और मेरा वर्क पसंद आया होगा। अगर अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye bye.